हेलो दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल UK Tutorial में। आज का मेरा टॉपिक है दोस्तों झारखंड की सिंचाई प्रणाली और इससे संबंधित जो भी ऑब्जेक्टिव है उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि झारखंड राज्य में कुल सिंचित भूमि है। तो कुल सिंचित भूमि है दोस्तों बारह दशमलव सतहत्तर प्रतिशत। सिंचित भूमि समझ सकते हैं दोस्तों, जो भूमि सिंचाई योग्य है, सिंचाई होने के साथ साथ जिसमें पटवन की सुविधा उपस्थित हो, तो उसी को हम लोग सिंचित भूमि कहते हैं। तो यह है कितना, बारह दशमलव सतहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि झारखंड राज्य में सस्य सघनता है। सस्य सघनता का आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों, क्रॉपिंग इंटेंसिटी। तो यहाँ पर झारखंड में जो है दोस्तों वो है 100, यहाँ पर क्वेश्चन जो ए है दोस्तों तो ये गलत दिया हुआ है, इसका होगा यहाँ पर 126 परसेंट। तो आप इसको याद रख लीजिएगा कि 126 परसेंट होगा, 116 दिया हुआ है जो गलत है, बुक में कहीं कहीं गलत है दोस्तों, उसको सुधार लीजिएगा, अन्यथा गूगल करके आप देख लीजिएगा जिसमें लगेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य में सर्वाधिक उत्पादित की जाने वाली फसल है। तो आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि झारखंड में सबसे ज़्यादा उत्पादित की जाने वाली फसल है कौन सा है, धान है। तो यहाँ पर इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि झारखंड में मुख्यतः कितने प्रकार की फसलें पैदा होती है। तो झारखंड मुख्यतः तीन प्रकार की फसलें पैदा होती है, रबी, खरीफ और नकदी फसल। अगला प्रश्न है कि झारखंड राज्य में उत्पादित की जाने वाली दूसरी प्रमुख फसल है। तो इसका दूसरी प्रमुख फसल हो जाएगा दोस्तों मक्का। आप पहला फसल याद रखिए, पहला और प्रमुख फसल जो है वो है धान, दूसरा है मक्का। अगला प्रश्न है कि झारखंड राज्य में सिंचाई का सर्वाधिक प्रमुख साधन है। तो झारखंड राज्य में सिंचाई का प्रमुख साधन है दोस्तों कुआं। कुआं के बाद नंबर आता है दूसरा तालाब, इसके बाद नहर, इसके बाद नलकूप। तो ए बी सी डी आप इसको क्रम से ही याद कर लीजिएगा, ये क्रम में दिया हुआ है, अब आपको याद करने में सुविधा भी होगी। पहला कुआं, वहीं आगे बात करें तालाब, इसके बाद नहर, इसके बाद नलकूप। अगला दोस्तों झारखंड राज्य में सिंचित, झारखंड राज्य में संचालित निम्न सिंचाई परियोजना में उनकी अवस्थिति के आधार पर कौन सा एक गलत है। जो सिंचाई परियोजना दिया है उसको मतलब एक गलत है, उसको सुधारना है, मतलब उसको चुनना है या सुधार के याद कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कोनार बराज परियोजना तो गिरिडीह में, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है दोस्तों। इसके बाद देखिए पुनासी जलाशय परियोजना देवघर, ये भी सही है। इसके बाद देखिए अजय बराज परियोजना देवघर, ये भी सही है क्योंकि अजय बराज परियोजना देवघर में है। यहाँ पर डी ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों कि कांची सिंचाई परियोजना पलामू, ये गलत है दोस्तों क्योंकि कांची सिंचाई परियोजना जो है वो आपका रांची जिला में है, तो यहाँ पर एक गलत हो जाएगा पलामू, जिसको डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड राज्य में कुल सिंचित भूमि का लगभग कितना प्रतिशत भाग सतही जल के द्वारा सिंचित होती है? तो कुल सिंचित भूमि जो है दोस्तों, आपको याद हो गया कुल सिंचित भूमि कितना है, तो बारह दशमलव सेवन सेवन एंड सतहत्तर प्रतिशत कुल सिंचित भूमि है, जिसमें से उसका जो सिंचाई सिंचाई जो होती है उसमें सतही जल के द्वारा अंठावन प्रतिशत भाग पर सिंचाई होती है। सतही जल जो होता है दोस्तों, भूमि की ऊपरी सतह पर जो जल पाई जाती है उसको सतही जल कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य में कुल सिंचित भूमि का लगभग कितना प्रतिशत भूभाग भूमिगत जल द्वारा सिंचित होता है? अब भूमिगत जल तो आप समझते हैं दोस्तों, जो भूमि से कोड़ के निकाली जाती है जल, तो उसे कितना प्रतिशत सिंचित होता है? तो जो इकतालीस प्रतिशत भाग है दोस्तों वो भूमिगत जल के द्वारा सिंचित किया जाता है। अगला प्रश्न है कि झारखंड में निम्न में से किस जिले में सिंचाई की उच्च आवश्यकता है? तो सिंचाई की आवश्यकता के अनुसार तीन भागों में बांटा गया है दोस्तों कि उच्च आवश्यकता वाले सिंचाई, मध्यम आवश्यकता वाले सिंचाई और निम्न आवश्यकता वाले सिंचाई। यहाँ पर पूछा जा रहा है उच्च आवश्यकता वाले सिंचाई, तो उच्च आवश्यकता वाले सिंचाई में देखें तो रांची स्थान आएगा इसमें। इसके अलावा और तीन जिले हैं उसको भी देख लेते हैं। तो देवघर आप याद रखिएगा, देवघर, लोहरदगा और पश्चिमी सिंहभूम जो उच्च सिंचाई वाले, उच्च आवश्यकता सिंचाई वाले जिले के अंतर्गत आते हैं। वहीं अगला प्रश्न है कि झारखंड में निम्न में से किस जिले में सिंचाई की निम्न आवश्यकता होती है? और निम्न आवश्यकता वाले में भी चार जिले हैं, इसको भी देख लीजिए आप। तो इसमें अगर नाम चुनना है दोस्तों तो आप इसमें पहले चुन लें, तो इसका हो जाएगा जो पूर्वी सिंहभूम है दोस्तों, ये निम्न सिंचाई वाले इलाका में आते हैं। इसके अलावा पूर्वी सिंहभूम के अलावा आप याद रख लीजिएगा चतरा, बोकारो और धनबाद। चतरा, बोकारो, धनबाद और पूर्वी सिंहभूम, ये हो गए निम्न सिंचाई पर, मतलब बोलना चाहिए कि निम्न आवश्यकता वाले जिले। अगला प्रश्न है कि झारखंड में सिंचाई के सबसे पुराना साधन निम्न में से कौन सा है?
तो सिंचाई के सबसे पुराना साधन है दोस्तों तालाब। आप लोगों को पता होगा पहले बड़े बड़े तालाब होते थे, जो लोग जो थे वो पीने के लिए भी पानी यहाँ से उपयोग करते थे। लेकिन अब स्थिति ऐसी है कि इतनी गंदी हो गई कि लोग पीने तो छोड़ दिए, नहाना तक दूर की बात हो गया है। अगला प्रश्न है कि झारखंड में सिंचाई के निम्न साधनों पर विचार करें। यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों का इनमें से झारखंड में सिंचाई के इन साधनों को इनके अधिक से कम के प्रयोग के आधार पर व्यवस्थित करें। तो सिंचाई के लिए सबसे अधिक प्रयोग किसका किया जाता है उसको चुनिए, उससे कम फिर उससे कम। तो सबसे पहला स्थान आप लोग को याद हो गया होगा दोस्तों की कुआं। कुआँ के बाद दूसरा स्थान में आता है तालाब, तालाब के बाद आता है नहर, नहर के बाद आता है नलकूप। तो एक नंबर में कुआँ, उसके बाद दो नंबर में आपका आएगा तालाब, तीन नंबर में आएगा नहर और चार नंबर में आएगा आपका नलकूप। तो आप इसको देख लीजिए, मिला लीजिए। तो पहला में अगर देखें तो ऑप्शन अगर देखें इसका तेरह का तो सी मैच कर रहा है कि तीन दो चार एक। तो यहाँ पर इसका आंसर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के कुल सिंचित क्षेत्र में कुओं का योगदान लगभग कितना प्रतिशत है? तो जितना सिंचित क्षेत्र है दोस्तों उसमें कुआँ का योगदान पूछ रहा है, तो उसमें कुआँ का योगदान है दोस्तों तीस प्रतिशत। तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि झारखंड में कुल सिंचित क्षेत्र में तालाब का योगदान लगभग कितना प्रतिशत है? तो कुआँ के बाद तालाब का ही नंबर आता है जिसका स्थान उन्नीस प्रतिशत है। वहीं तालाब से क्वेश्चन पूछ देगा सबसे ज़्यादा सिंचाई कहाँ होती है, तो देवघर जिला में होती है। अगला प्रश्न है कि झारखंड के कुल सिंचित क्षेत्रों में नहरों का योगदान लगभग कितना प्रतिशत है? तो नहर का योगदान है दोस्तों अठारह प्रतिशत। तो आप याद कर लेंगे दोस्तों कि कुआँ सबसे ज़्यादा तीस प्रतिशत, तालाब उन्नीस और नहर अठारह। इसके बाद आता है चौथा स्थान झारखंड के कुल सिंचित क्षेत्रों में नल नलकूप का, और नलकूप का योगदान लगभग कितना प्रतिशत है? तो नलकूप का योगदान है दोस्तों वह है आठ प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि झारखंड के किस जिले में कुआँ के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? तो कुआँ के द्वारा सबसे सर्वाधिक सिंचाई किया जाता है दोस्तों गुमला जिले में। तो इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है झारखंड के किस जिले में तालाब के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? तो तालाब के द्वारा सिंचाई किया जाता है सर्वाधिक दोस्तों देवघर जिला में। इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि झारखंड के किस जिले में नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? और नहर के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किया जाता है दोस्तों सिंहभूम, सरायकेला खरसावां में। तो यहाँ पर देखें तो अगर सरायकेला खरसावां होगा और नहीं रहेगा तो सिंहभूम भी याद रखिएगा। लास्ट प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड के किस जिले में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? तो नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई करने वाला जिला है लोहरदगा। इसका आंसर ये हो जाएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जोहार झारखंड।